नमस्कार दोस्तों एक और जबरदस्त वीडियो आपके लिए लेकर आ गया हूँ आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि पिछले सालों में आपकी मैस के अंदर सैकिंड ग्रेड के अंदर कितनी सीटे आई हैं और इस बार कितनी उमीद हैं कि कितनी सीटे आ सकती हैं तो इस पर भी हम बात करने वाले हैं पूरी डिटेल जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लिए क्यों क्योंकि हम सेकंड ग्रेड मैस से रिलेटेड पूरा कंप्लीट कोर्स चाहें वो टीचिंग मैथेड हो चाहें 9th से 12th वाला पार्ट हो चाहें BSC वाला पार्ट हो एक एक टोपिक आपको यहां पर करवाएंगे यूटूब पर और करवा भी रहे हैं लगबग 110 पलस क्लासिज हमारी आचकी है आदा कोर्स दिस्क्रिशन में हैं तो टेलिग्राम चैनल पर भी आपको नोट मिल रहे हैं पलस आपको टेस्ट स्रीज फ्रीवें दे जा रहे हैं और इसके साथ साथ आपको प्रैक्टिस करने के लिए कोई 15 क्योशन रोजान आपको इस प्रवाइकर से भी चीजें मिल रही हैं तो कहा दिक्कत रहेगी एक चीज तो हम आयांबर करा रहे हैं तो किसी भी online course कहीं offline कुछ भी नहीं करना बिल्कुल free of post क्योंकि आप online वगेरा लेते हो तो कितना pay आपको करना पड़ता है 30 30 35 35 यहां पर करने हैं तो बिल्कुल अच्छे से एक एक चीज आपको समझनी है और हम कोई भी समस्याई तो comment box के अंदर लिख सकते हैं आपका तुनत प्रवाव से आपको मैं reply करता हूँ ठीक है चलिए आज हम बात करते हैं second grade मैस में पिछले सालों में कितनी सीटें आई है सेकंड ग्रेड मैस के अंदर पिछले सालों में कितनी सीटें आई हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं वर्स और यहां पर लिखते हैं सीटें और इस बार भी आपको मताऊँगा कि कितनी सीटें आएगी लगबग 2008 के अंदर 2008, 2011, 2013 और 2016, 2018 ठीक है तो यह 5 साल और अब 2012 के अंदर लगबग कितनी सीटें आएगी इस पर भी हम बात करेंगे तो सबसे पहले 2008 के अंदर आपकी पोस्टें आई थी 2000 ठीक है और देखो 2000 सीटें हैं और मेरिट भी आपको में नितादी थी कितनी रही थी जो पिछला वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो भी आप देख लेना वहाँ पर मैंने मेरिट के बरेंताया हैं कि 2008 के अंदर कितनी मेरिट रही थी 2011 के अंदर, 2013 के अंदर, 2016 के अंदर, ठारा के अंदर कितनी मेरिट रही थी तो वीडियो भी आप देख सकते हैं 2013 के अंदर अगर हम बात करें तो आपकी पोस्टें 2213 के करीब आपकी पोस्टे आई थी 2013 के अंदर और अगर हम बात करें 2016 के अंदर तो आपकी सीटें 442 ठीक है यहां पर सबसे 2016 के अंदर सीटें मैट्स की कमाई थी 2016 के अंदर और 2018 के अंदर लगबग आपकी सीटें 700 पुलस थी 727 ठीक है 727 आपकी सीटें थी और 2022 के अंदर अब हम बात करेंगे कि लगबग कितनी सीटें आ सकती हैं तो यह तो आपको में रिता दिया कि यह क्या क्या सिस्टम है अब हम 2022 करेंगे लेकिन उससे पहले दोस्तों लेकि सेकंड पेपर तुम आपको यहाँ पर त्यार करवा रहा हूं बिल्कुल अच्छे थे फ्री ओफ कोष्ट अगर आप फर्स्ट पेपर जो जीके वाला पोरिशन है उसकी त्यारी करना दाते हैं तो आपके लिए जबर्दस प्लेटफॉम अनकेडमी जैसा क्या जानते हैं इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉम है अनकेडमी यहाँ पर आपको इंडिया के टोप एजुकेटर बढ़ाते हैं तो सबसे पहला काम क्या करना है आपको अनकेडमी डाउनलोड क कर लेना है उसके बाद अपने मुगाई नंबर से sign up कर लो और आर्पीसी की तैरी करें तो आर्पीसी वहाँ पर सिलेक्ट कर लो अब आपने एक बार सब्सक्रिशन लेना होता है सब्सक्रिशन ले लिए आपने किसी भी एजुकेटर का तो ऐसा नहीं है कि आप इसी की क्लास बेनिफिट ये है कि उसके अंदर आप पर टेक टीचर की क्लास दे सकते हैं पलस आपको नोट्स वहाँ पर दियेंगा है टेस्स श्रीज सब कुछ आपको अनकैडमी पर फ्री मिलेगा तो एक बार सब्सक्रिशन लेना है और सब्सक्रिशन लो तो उसमें भी देखो एक खा तो इस कोड से जरूर उप्योग करना 10% आपको तुरुद प्रभाव से डिसकाउंट मिल जाएगा और भी वहाँ पर आपको स्कोलर सीब मिलती है स्कोलर सीब टेस्ट होते हैं उनमें भी आप जरूर जोइन होई है आपको निशित रूप से बेनिफिट मिलेगा और भी इस जाएगा ठीक है अब बात करते हैं 2022 के अंदर लगबक कितनी सीटें आपकी आ सकती है और पीसी सेकिंड ग्रेड के अंदर कहीं कहीं देखो मैं इस पर वीडियो भी बनाये था वह सार दोस्त करें थे कि इस बात 4000 आएगी तो देखो जो रिक्त सीटें होती हैं उसकी लगब कर अभी रिशेंड में खाली लगबक 4000 के करीब दिखाई दे रहा हैं तो मैक्सिमम सीटें देखो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा 2200 के क्रीब लगबक 1500 से 2200 की बीज में ही सीटें आप आएंगी उससे अधिक सीटें नहीं आ सकती क्योंकि रिक्त इतनी खाली है तो उससे तो आपकी सीटें भी अच्छी कासी हैं देखो लगबक 2000 सीटें हैं तो लगबक मैक्सिमम दो-दोहजारी सीटें आ रही हैं तो अच्छी कासी सीटें हैं अब त्यारी में लग जाओ पूरा कोर्स आपको यहां पर कंप्लीट करवाया जा रहा है इसका बेनिफिट जरूर चलिए उमीद करता हूँ आप जो आपको लिए हम मेहनत कर रहे हैं उसका बेनिफिट जरूर उठाएंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक सेर जरूर कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि इस तरह हैं कि बहुत सारी वीडियो आपको इस चैनल पर मिलने वाली हैं चलिए आज की सुझी में इतना ही थैने बात